कि बगिया चैनल में आप सभी लोगा सागत है देखिए आपको दिखा रहे हैं यह वाइड जामुन का पौधा सफेज जामुन इसमें आते हैं और इसमें देखिए फ्लावरी हो रही है वाह देखिए क्या खुबसूरत फूल निकले हैं अब यह फल में बनेंगे पिछले साल में आठ दस सफेज जामुन लगे थे इस बार भी लग रहा है कि कुछ लगेंगे दोस्तों देखिए फ्लावरी हो और यह देखिए हमारा सफे सफेज जामुन के पौधे को लगा सकते हैं और हाथ कंगर को आरसी का पढ़े लिखों को फार्सी का देखिए आपको सामने दिखाई दे रहा है यह वाइट जामुन का पौधा उसमें फ्लावरी हो रही है जब दस्त फ्लावरी है दोस्तों धीरे-दीरे से छोटे-छोटे जो यह फ्लावर से खिलने लगेंगे और यह देखिए यहां से भी एक निकल ला है और बाकी पौधा देखिए इस तरह से हैं लोड़ा वाइट पत्ते हो गए इसके आगे कुछ और क्या दिक्कत है और समझ में नहीं आ रही लेकिन पौधा बहुत ही सही है अब इसमें फर है और गमले में यह लगा हुआ है यह सफेज जामुन जी हां सफेज जामुन अभी तक हमने लास्ट यह इसमें साथ-ाठ निकले थे और इनका टेस्ट भी वैसे होता जैसे नार्माल जामुन का क्वधा है उसे मुस्य तरह से इसको और इसको भी कोई सेवा नहीं है चालिस परसंग झाली है गोवर की सडी और और उसी परकार सित्थ हुए इसमें 40% मिट्टी है गार्डन सौय और दस परसंग आट यहां जूद्ध दली है मॉरंग आप उसके बाद 5% नेम की खली और बाकी और बाकी नियम नैए कि इसके लावा इसमें किसी कमिकल खात का जबर दस्त अब धीरे दीरे फ्लावर बढ़ेंगे देखिए जामन का पौधा जी हाँ आप लोगे से नोत की राम की बग्या चैनल को जरू सब्सक्राइब करें और इसको देखें और देखें कि हम गमले में भी संभाव है कि आप और देखो उगा सकते हैं फल परात कर सकते ह आपको बहुत अच्छा लगेगा जब आप देखेंगे कि आपकी गमले में फ्लावरिंग हो रही है बहुत बढ़िया महसूस करेंगे दोस्तों राम की बग्या चैनल में इसे प्रकार के नए नए फल तार पौदे फूल उनके लिए जरूर हमें सब्सक्राइब करें लाइ